तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें बेसिकली क्या कह रहे हैं कि एक सॉलिड स्फीयर है जिसका मास m है, radius a है। तो चलो एक यहाँ से सॉलिड स्फीयर बना लेते हैं जिसका मास m है और radius कुछ a है। तो this is basically solid sphere, ये अंदर से भरा हुआ है जिसका मास स्मॉल m है, मतलब कैपिटल M है और radius a है। चलो इसके बाहर एक सेल है जिसकी अपनी कुछ थिकनेस है यार, ठीक है। इसके बाहर एक सेल है जिसकी अपनी कुछ थिकनेस वैल्यू है। तो यहाँ से तुम देखोगे इस सेल की अपनी कुछ थिकनेस वैल्यू है और वो जो थिकनेस है वो यहाँ पे दिया हुआ, ये सेल है जो कि थिक सेल है, इसके बाहर है। तो ये जो थिक सेल है तो ये बेसिकली ये सेल है, ये थिक सेल है ये वाला। तो ये जिसकी इसकी ये वाली जो थिकनेस है that is basically two A. तो ये टू ए और ये अपना ए है। तो ये कहते हैं कि gravitational field at a distance three A from the centre, मतलब ये आसान सवाल है। तो सेंटर से अब हम चले जाते हैं, तो बेसिकली सेंटर से देखो तो सेंटर से थ्री ए कौन सी डिस्टेंस होगी, तो सेंटर से थ्री ए ये वाला डिस्टेंस आएगा यहाँ पर, मतलब यहाँ पर ग्रेविटेशनल फील्ड की वैल्यू कितनी होगी। देखो अब ये पूरा इसका जो मास है वो radius टू ए और इसका मास टू एम है। तो अब सेंटर से देखोगे तो जब इसको ये टच ही कर रहा है तो कोई स्पेस नहीं है, तो वैसे भी ये, ये सर्कल है तो पूरा मास इस सेंटर पे कंसंट पॉइंट कंसीडर किया जा सकता है। तो इस सेंटर पे मैं पूरा मास थ्री एम कंसीडर कर ले रहा हूँ, तो थ्री एम ये पॉइंट मास हो जाएगा और ये डिस्टेंस थ्री ए वाले डिस्टेंस पे ग्रेविटेशनल फील्ड की वैल्यू कितनी होगी आप बड़े आराम से अब निकाल सकते हैं। ये मैंने पॉइंट मास बना दिया, तो मैं सेल को सॉलिड को पॉइंट मास बना सकता हूँ। तो यहाँ पर जो ग्रेविटेशनल फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी तो वो क्या होता है भाई, जी एम ओवर आर का स्क्वायर एक मास का होता है, तो जी यहाँ कितना मास है थ्री एम और radius is equal to three A का स्क्वायर आ जाएगा। तो फाइनली ये जब तुम देखोगे तो three G M over nine A का स्क्वायर, तो फाइनली अगर देखोगे तो three G M over three A का square, this is the final solution. तो three G M over three A का स्क्वायर मतलब यहाँ से तुम देखोगे G M over G M over three G M over three A square, मतलब सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। तो आई होप कि ये बात आपको क्लियर हो गया होगा। Thanks for watching this video.